नमस्ते, मेरा नाम है चारू सेंग और लाइव लॉव में आपका स्वागत है आज की हमारी वीडियो बहुत अलग है तो इसे मैं एक सवाल से शुरू करती हूँ तो बताईए इनसाफ की क्या भाशा होती है? ये कैसा सवाल है? थोड़ा ज्यादा मुश्किल हो गया ना? चलिए आसान भाशा में पूछती हूँ ये बताईए कि भारत की अदालतों में कौनसी भाशा का प्रियोग होता है? हाँ आप इस वीडियो को देखने वाले वकीलों और वकालत की स्टूडेंस या नी विध्यारतियों को मालूम होगा लेकिन आप इंसान के दिमाग में ये सवाल या ये उलजन कभी आई ही नहीं होगी क्योंकि हमने तो बस पिक्चरों में हिंदी में चीखते चीखते तारीक पे तारीक और इंसाफ की देवी के बड़े बड़े डायलोग ही सुने है तो आज की इस वीडियों में आईए बात करते हैं इस बारे में कि आखिर कौन सी भाषा भारत की कौन सी अदालत या कौन सी कोट में इस्तमाल करी जाती है भारत की ज्यादतर अदालतों में हिंदी और इंग्लिश इन दोनों भाषाओं का प्रियोग किया जाता है और ये भारत सरकार की अधिकारिक यानि ओफीशल भाषा हैं लेकिन याद रखें कि ये ओफीशल भाषा हैं राश्ट्र भाषा नहीं है हमारा सुप्रीम कोड जो है भारत की सबसे उंच दर्जे की न्याईक संस्था है अब वैं अंग्रेजी को अपने कामकाज के लिए इस्तमाल करता है ज्यादतर राज्यों के हाई कोड्स भी अपने कामकाजी भाषा के रूप में अंग्रेजी का ही प्रियोग करते हैं लेकिन सम्विन्धान में एक प्रमधान है जो ये कहता है कि राज्य के गवर्णर राश्रपती की अनुमती से authorized ये अधिकरत कर सकते हैं हिंदी या किसी और भाशा को वहाँ पर प्रियोग करे जाने के लिए ज्यादा तर subordinate यानि अधिनस्त अदालतों में जहां भी वो स्थित हैं वहाँ की शेत्रिय यानि लोकल भाशा का प्रियोग किया जा सकता है लेकिन राज्य सरकार के पास ही अधिकार है कि वो लिटिगेंस जो होते हैं यानि वहाँ के जो वादी या अधालत में मदद मांगने आये होई लोग हैं उनके सहीयोग या convenience के लिए किसी और भाशा को लागू कर सके या फिर इस संधर्व में कोई अधिनियम भी लागू कर सके अब हम एक बार ध्यान से डीटेल में Supreme Court, High Court और Subordinate Courts में प्रियोग होने वाली भाशाओं के बारे में जान लेते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे Supreme Court की यानी उचन्याय अल्ले की भारत के संविधान के अनुछे 348 Supreme Court द्वारा इस्तमाल की जाने वाली भाशा के प्रवधान से संबंदित हैं, related हैं ये प्रवधान कहता है कि English Supreme Court की कारेकारी भाशा तब तक रहेगी जब तक की संसत कानून द्वारा विशेश रूप से इस काम के लिए कोई अन्य भाशा प्रदान नहीं करती है फिर अनुछे 349 के लागू होने के बाद संसत को समविधान के लागू होने के 15 साल बाद अनुछे 348 Clause 1 के तहत निरधारित भाशा में कोई भी बदलाब करने से रिस्ट्रिक्ट यानि प्रतिबंद कर दिया गया है क्योंकि अंग्रेजी ही सुप्रीम कोड की भाशा है साथ ही जो Judgments, Order और Decree होंगे वो भी English यानि अंग्रेजी भाशा में ही होंगे अब High Quartz की एक बार बात करते हैं अनुछे 348 Clause 1 के अनुसार High Quartz में इस्तमाल होने वाली भाशा English यानि अंग्रेजी है और Article के Clause 2 के अनुसार जो Governor यानि राज्यपाल होंगे वो High Quartz के काम के लिए हिंदी या किसी और भाशा का इस्तमाल निर्धारित कर सकते हैं लेकिन सिर्फ राश्रोपती की अनुमती से इस अनुछेत के एक प्रभधान में ये भी कहा गया है कि जो Judgment, Order या Decree होगी वो English में ही होनी चाहिए Official Language Act 1963 की धारा साथ में ये बताया गया है कि Governor राश्रोपती की सहमती से हिंदी या अन्य भाशा का प्रियोग Authorize यानि अधिकरत कर सकते हैं अगर कोई भी Judgment, Order या Decree हिंदी में दिये गए हैं तो उनके साथ उनका English Translation यानि अनुवाद भी रहेगा अब हम अपनी निचली अदालतों यानि Subordinate Courts के बारे में जान लेते हैं Subordinate Courts यानि हमारे District Courts जिला ने आया ले और इनमें जो भाशा इस्तमाल होगी इस बारे में दो प्रवधान मौजूद हैं Court of Civil Procedure की धारा 137 के अनुसार जिला अधालतों की भाशा अधिनियम यानि Act की भाशा की तरह ही होगी यानि Court की भाशा की तरह होगी हाँ evidence यानि सबूत की recording राज्य की प्रचलित भाशा में या state में इस्तमाल होने वाली भाशा में ही की जाएगी अगर किसी pleeder को अंग्रेजी नहीं आती तो वो court में अपनी जानने वाली भाशा में translation यानि अनुवाद की मांग कर सकता है और इसका खर्चा अधालत ही खुद उठाती है Code of Criminal Procedure 1973 की धारा 272 में कहा गया है कि राज्य सरकार high court के इलावा सभी अधालतों में भाशा क्या इस्तमाल होगी ये फैसला ये decision ले सकती है तो इससे हम ये मान सकते हैं कि जिला अधालतों में इस्तमाल होने वाली भाशा को राज्य सरकार खुद निरधारित करती है और ज्यादा तर ये भाशा वही शेत्रिय भाशा होती है जिसका प्रियोग वहाँ पे आम भाशा में किया जाता है यहां कुछ विवाद भी छड़े हैं समय समय पर English के प्रियोग यानि इस्तमाल को लेकर अदालतों में जैसे कि कई बार प्लीडर को अंग्रेजी नहीं आती तो कभी पार्टीज अपनी शेत्रिय भाशा का प्रियोग करना ज्यादा अच्छे से जानती है और उसी का प्रियोग करना चाहती है दूसरी तरफ अंग्रेजी के सहयोग में कहा जाता है कि इसके प्रियोग से देशभर की अदालतों में एक सम्मानता एक होमोजेनिटी आ जाएगी साथ ही देशभर के वकील, देशभर में किसी भी अदालत में जाकर वकालत कर पाएंगे, अपनी practice कर पाएंगे क्योंकि फिर शेत्रिय बोली बोलने वालों के पास वहाँ पर सिर्फ उनके पास एक मौका नहीं रह जागा, उनके पास ही मुनोपली नहीं रह जाएगी उन अदालतों में प्राक्टिस करने की उसके बाद एक और बात सामने आती है कि जब भी कोई मुकदमा डिस्ट्रिक कोर्ट से हाई कोर्ट या पर सुप्रीम कोर्ट जाता है तो उसकी ट्रांसलेशन करवानी पड़ती है उसका अनुवात करवाना पड़ता है और उसका खर्चा भी पार्टीस को खुदी उठाना बताईए और आगे की जानकारी के लिए बनी रही सिर्फ और सिर्फ लाइवलो पर धन्यवाद